आज है ट्यूसडे और अफजान को स्कूल छोड़ने आए थे। आज उसके स्कूल में कुछ स्पोर्ट्स डे था, इसलिए वो थोड़ा सा कलरफुल यूनिफॉर्म मतलब कलरफुल ड्रेस में गया था। और आज मैं और अफजान momos वाली पार्टी करने वाले हैं because मेरे हस्बैंड चले गए थे ऑफिस। तो फिर दोपहर में अफजान को momos खाना था और मैंने भी लगभग तीन चार महीने से बिल्कुल भी नहीं खाया था। तो हम लोग ने फिर ऑनलाइन ऑर्डर करे, सोचा कहाँ जाके लेंगे, कुछ आइडिया नहीं था। हैदराबाद में तो मैंने कभी नहीं मंगाया था momos. तो फिर मैंने एक स्टीम momos और एक कुरकुरे momos, ट्रस्ट में इतना टेस्टी था, मुझे कुरकुरे momos बेंगलोर में बिल्कुल भी नहीं मिले कभी खाने के लिए। और अफजान को तो स्टीम वाले momos खाना था, तो आज अब बेटे और माँ और बेटे ने तो मिल के momos वाली पार्टी की और दिल खोल के बड़ा रिलैक्स होके हम लोग momos खाए। मेरे हस्बैंड तो उतना कुछ खाते नहीं है, तो बस हम दोनों ने तो आज फुल एंजॉय किया है। उसके बाद में <clears throat> अफजान को जूस पीना था तो कप में ला के दे दिया था। वो थोड़ा सा आजकल टीवी देख के ना उसे मतलब इंस्पायर हो जाता है कि अब मम्मा मुझे जूस पीना है, मुझे एप्पल खाना है, मुझे momos खाना है। वो टीवी देख देख के अपना डिमांड बताता है। देन उसके बाद मैंने कोई Vlog नहीं शूट किया था। और रात में हम लोग डिनर करने के बाद में आ चुके थे नाइट की वॉक में। और डेली हम लोग मतलब अभी वॉक कर रहे हैं because अभी अच्छा मौसम बहुत अच्छा हो गया है और खा के थोड़ा जब वॉक कर लो ना तो हेल्दी भी लगता है, मतलब अच्छा लगता है। और आज तो मैंने momos खाया था तो वॉक तो और बनता था, बट ठीक है, मज़ा आ गया आज momos खा के हम लोग को। मैं और अफजान तो बहुत खुश थे आज, मतलब मैं लग ट्रस्ट मी मैं तीन चार महीने बाद खाई हूँ और बहुत टेस्टी था। मैंने मतलब होप नहीं किया था कि हाँ इतना टेस्टी मिलेगा, बट बहुत टेस्टी था। उसके बाद हम लोग टहलने के बाद में थोड़ा सा घूमते हुए हम लोग सोचे कि एक चक्कर अफजान को ऐसे बाइक से घुमा के ले आते हैं। और क्योंकि वो दिन मतलब उसका था कि पापा कहीं चलो, तो अब रात में कहाँ जाएंगे, दिवाली का थोड़ा माहौल है, तो बस एक चक्कर हमारी सोसाइटी मतलब हमारा जो कॉलोनी है उसी के आसपास हम लोग लगा रहे थे। फिर हम लोग को याद आ गया छोटा मोटा सामान लेना है, तो जहाँ मतलब हमारी कॉलोनी के एंड में ही सुपर मार्केट है जूडियो के साथ में, तो हम लोग आ चुके थे वहाँ पे स्टार के सुपर, सुपर मार्केट में। यहाँ पे ज़्यादा क्राउड भी नहीं था आज, तो सोचा कि जो भी सामान है अब यहीं से ले लेते, क्योंकि मुझे नॉर्मल जनरल स्टोर में वो नहीं मिल रहा था। और उसके बाद हमारी सारी शॉपिंग हो चुकी थी जो बेसिक सी। उसके बाद हम लोग घर आ चुके थे, तो मैं अपना सामान यहाँ खाली कर रही थी। तो मैंने यहाँ पे एक रोटी रखने वाला ये बॉक्स लिया था, इतना अच्छे ऑफ़र में मिला, इसका टू सिक्सटी कुछ रेट था, ये मुझे सिर्फ नाइन्टी नाइन में मिला। मैंने मैंने सोचा ले लेते हैं, काम आ ही जाता है, मतलब खाना है, कुछ भी चीज़ निकालना है थोड़ा सा, और ज़्यादा बड़ा नहीं था। और ये चॉकलेट अफजान ने अपने पसंद से लिया था। और उसके बाद में ग्रीन टी मैंने लेकर आई थी अपने लिए, मेरी ग्रीन टी ख़त्म हो चुकी थी और मैं डेली नाइट में खाना खाने के बाद ग्रीन टी पीती हूँ। ये अफजान के एप्पी फिज़ के जूस थे, वो जूस शौक से पीता है। अभी मैं उसे ठंडा तो नहीं देती, बाहर ही रखती हूँ, जब भी मांगता है दे देती हूँ। फिर यहाँ जवार के आटा मेरा ख़त्म हो गया था, जो मुझे नॉर्मल स्टोर में नहीं मिल रहा था, और मैं इसके बिना अब रोटी बिल्कुल नहीं खाती हूँ। तो जवार का आटा, बाजरा का आटा और रागी है, अफजान रागी खाता है, मैं भी रागी मिक्स रोटी खाती हूँ, मतलब आटे में मैं रागी ज़रूर मिलाती हूँ। आप जानते हो कितना हेल्दी रहता है।
और वही जवार के सारे आटे थे जो यहाँ नहीं मिल रहे थे। ये टाइगर पफ था जो अफजान खाता है, उसे लेकर आए थे हम लोग। और बस यही था छोटा सा जो बेसिक चीज़ें जो मुझे जनरल स्टोर में नहीं मिल रही थी, तो हम लोग ने बस नाइट में ऐसे आठ साढ़े आठ बजे जाके ले आए थे। और कुछ नहीं था, बस ऐसा छोटा सा रूटीन था, बस ऐसे ही ठंडी का रूटीन अभी ऐसे ही रहेगा, बेसिक सा खाओ पियो रेस्ट करो। उसके बाद अफजान ने आके टीवी देखा और मैंने बिग बॉस देखा। बस यही था आज के Vlog में। Vlog कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.